कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Baat Apne Desh ki। तो उत्तर प्रदेश में योगी सरकार की वापसी हुई, सैंतीस साल पुराने मिथक को तोड़ते हुए दोबारा सरकार बनाई और एक मिथक और तोड़ा कि लगातार दूसरा मुख्यमंत्री वही चेहरा बना जिसको पिछली बार मुख्यमंत्री बनाया गया था, यानी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। और उसके साथ ही शुरू हुआ शपथ ग्रहण का समारोह और साथ ही बांटे गए मंत्रालय। अब शपथ ग्रहण समारोह तो एक औपचारिकता है, भाई आप मंत्री बने, आपकी सरकार आई तो आपको औपचारिकता पूरी करनी है, शपथ ग्रहण करना है। पर शपथ ग्रहण समारोह में भी जो मंत्रालय दिए गए और जो मंत्री दिए गए और जो मंत्री बनाए गए, उनसे भी कुछ समीकरण यहाँ पर साधे गए हैं। जी हाँ, मैं समीकरणों की मैं बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अगर हम बावन मंत्रियों की बात करें, जिसमें कि आपके दोनों उप मुख्यमंत्री भी हैं, डिप्टी सीएम भी हैं और साथ ही साथ आपके जो कैबिनेट मंत्री भी हैं और जो आपके राज्य मंत्री भी हैं और जो राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार हैं, उन सबके हम बावन लोगों की बात करें तो समीकरण अलग बैठाए गए हैं। अगर हम बात करें समीकरणों की तो समीकरण इसलिए जरूरी है क्योंकि इक्कीस मंत्री सवर्ण जाति से हैं, बीस मंत्री ओबीसी से हैं और लगभग लगभग नौ मंत्री एससी एसटी जाति से बनाए गए हैं। यानी सभी वर्गों को आपने प्रमुखता दी है और वर्ग और साथ ही साथ धर्मों को भी प्रमुखता दी है। अगर हम सिख धर्म की बात करें तो बलदेव सिंह औलख जो पिछली सरकार में मंत्री थे, इस बार भी उनको मंत्री बनाया गया है। और अगर मुस्लिम वर्ग की बात करें तो पिछली बार मोहसिन रजा को मंत्री बनाया गया था, पर इस बार उनको बदलते हुए यहाँ पर दानिश आजाद अंसारी को एक मंत्री पद दिया गया है। और इसके साथ ही साथ अगर हम कायस्थ वर्ग की बात करें तो पिछली बार सिद्धार्थनाथ सिंह उनको मौका दिया गया था और इस बार सिद्धार्थनाथ सिंह को अगर नहीं रहे तो इस बार अंकुर कुमार सक्सेना को मौका दिया गया है। तो निश्चित रूप से इस बार का जो समीकरण है वो समीकरण इसलिए अहम है क्योंकि चुनाव है दो हज़ार चौबीस के और दो हज़ार चौबीस के चुनाव को देखते हुए यहाँ पर व्यवस्थाएं बहुत जरूरी है और कई बड़े नाम जुड़े और कई काट भी दिए गए, क्योंकि दो हज़ार चौबीस का चुनाव जो लोकसभा चुनाव है उसको लेकर गंभीरता बहुत जरूरी है। और बीजेपी की हमेशा तरजीह रही है, बीजेपी की खासियत है कि एक चुनाव खत्म होता है तो दूसरे चुनाव की तैयारी वहां पर शुरू हो जाती है। इसलिए इक्कीस सवर्ण, बीस ओबीसी और नौ एससी एसटी के जो चेहरे हैं उनको इस बार मंत्रालय में, अपनी कैबिनेट में, राज्य मंत्रालय में जगह दी गई है, क्योंकि चुनाव भी महत्वपूर्ण है और साथ ही साथ सभी वर्गों ने इस बार बीजेपी को वोट भी दिया है। स्पष्ट आया जनादेश एक बात साफ दिखाता है कि इस बार जब बीजेपी को जनादेश मिला है उसमें सभी वर्गों की महत्वपूर्ण भूमिका है, चाहे वर्ग हो चाहे धर्म हो, सभी ने बीजेपी को वोट दिया है, जिसके चलते बीजेपी एक इतिहास बनाने में सफल हुई। तो निश्चित रूप से जब आपको सभी वर्गों ने वोट दिया है तो आपकी भी एक नैतिक जिम्मेदारी है कि आपको सभी वर्गों को प्रतिनिधित्व देना होगा, यानी उस वर्गों के विशिष्ट लोगों को, जो उनके वर्गों के नेता हैं, उनको आप अपने राज्य में कैबिनेट में शामिल करके या जो आपके मंत्रिपरिषद में शामिल करके उनको मौका देंगे और निश्चित रूप से ये मौका उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दिया है। क्योंकि डिप्टी सीएम भी दो बनाए गए हैं, एक ब्राह्मण चेहरा रखा गया है और एक ओबीसी। क्योंकि केशव प्रसाद मौर्य की अलग भूमिका रही है, पिछले में ही डिप्टी सीएम थे और पहले प्रदेश अध्यक्ष भी रहे हैं और एक बड़ा चेहरा है ओबीसी जाति से। तो वही एक ब्राह्मण चेहरा, क्योंकि ब्राह्मण का हमेशा बड़ा सहयोग रहा है और पिछली सरकार में भी हमने देखा था सवर्ण के रूप में ब्राह्मणों ने खासा जन, जनादेश उत्तर प्रदेश सरकार को दिया था बीजेपी पे, तो इसलिए ब्राह्मणों को भी तरजीह देते थे। जो समीकरण पिछली बार था वही समीकरण इस बार ही बैठाला गया है और एक मौर्य और एक ब्राह्मण चेहरे को इस बार डिप्टी सीएम बनाया गया है। तो वही जो प्रदेश अध्यक्ष रहे स्वतंत्र देव सिंह, उनको एक बड़ी जिम्मेदारी देती है, उनको जल शक्ति विभाग दिया गया है। तो कुल मिला के इस बार जो मंत्रिपरिषद का गठन हुआ है, जो मंत्री बनाए गए हैं, उनमें सीधा सीधा एक संदेश दिया गया है कि अगर हम तैयारी कर रहे हैं तो ये तैयारी हमारी उत्तर प्रदेश को लेकर भी है और इससे जनता को भी संदेश जाता है कि जिन जिन वर्गों ने हमको वोट दिया है, यानी सभी वर्गों ने हमको वोट दिया है, तो हम सभी वर्गों के नेताओं को अपने मंत्री में, मंत्रिपरिषद में जगह देंगे। और ऐसा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किया भी। और एक संदेश और भी जाता है, क्योंकि 2024 से चुनाव है और 2024 के चुनाव के चलते आपको सभी वर्गों को एक प्रकार से प्रमुखता देनी पड़ेगी, उनको आपको तवज्जो देनी पड़ेगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश का जो चुनाव होता है लोकसभा का, वो बहुत महत्वपूर्ण है। कहा जाता है कि अगर केंद्र सरकार की जो सरकार बनती है, जो कुंजी है, वो उत्तर प्रदेश के रास्ते ही होकर जाती है और इसलिए यहाँ पर सभी लोगों को बाकायदा मौका दिया गया। क्योंकि अगर हम बात करें कि 16 कैबिनेट मंत्री बनाए हैं, 14 स्वतंत्र प्रभाग राज्य मंत्री हैं और 20 राज्य मंत्रियों ने शपथ ली है और कई बड़े नाम थे जिनको काट दिया गया है। अब अगर हम बात करें उनके वर्गों की, तो केशव प्रसाद मौर्य ओबीसी वर्ग से आते हैं, डिप्टी सीएम है। ब्रजेश पाठक ब्राह्मण वर्ग से आते हैं, डिप्टी सीएम है। स्वतंत्र देव कुर्मी है और पिछड़ा वर्ग से आते हैं, उनको जल शक्ति विभाग दिया गया है और प्रदेश अध्यक्ष भी रहे भारतीय जनता पार्टी के। इसके अलावा बेबी रानी मौर्य जो दलित जाति से उनको बनाया गया है, लक्ष्मी नारायण चौधरी जो जाट समूह से है, इसके अलावा जयवीर सिंह जो मंत्री बनाए गए हैं कैबिनेट के, उनको राजपूत जाति से है। इसके अलावा धर्मपाल सिंह जो कि मंत्री बनाए गए हैं लोधी जाति से है। नंद गोपाल नंदी जो कि पिछली सरकार में भी मंत्री थे, इस बार दोबारा उनको मौका दिया गया है, वो जो है वैश्य वर्ग से है। इसके अलावा भूपेंद्र सिंह चौधरी जो पिछली बार सरकार में पंचायती राज मंत्री थे, इस बार उनको फिर मौका दिया गया है और वो जाट वर्ग से आते हैं। अनिल राजभर जो राजभर समाज उनसे जो बीजेपी से कहा जा रहा था कि नाराज हो गया है, सुभाषपा के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं ओम प्रकाश राजभर वो छोड़ के चले गए हैं, तो यहाँ पर राजभर समाज का नुकसान होगा, तो वह कमी पूरी करते हुए अनिल राजभर को दोबारा यहाँ मौका दिया गया है, वो राजभर समाज से आते हैं। जितिन प्रसाद जो कि कांग्रेस से लौट कर आए थे और कांग्रेस से लौट कर आने माना जाता था कि इनको बड़ा पद दिया जाएगा और निश्चित रूप से इनको बड़ा पद दिया गया, उनको मंत्रालय में कैबिनेट मंत्री की जगह दी गई और खास ही खास बहुत बड़ा विभाग यानी लोक निर्माण विभाग जितिन प्रसाद को दिया गया है। निश्चित रूप से बहुत बड़ी पहल है।
और अगर अन्य मंत्रियों की बात करें तो राकेश सचान जो कि कुर्मी जाति से हैं, अरविंद कुमार शर्मा जो कि बीआरएस लेकर केंद्र सरकार से नगर विकास में सचिव थे, उन बीआरएस लेकर उन्होंने राजनीति शुरू की थी और राजनीति शुरू करने के बाद लगातार कहा जा रहा था कि उनको बड़ा पद मिलेगा और वहां पर बड़ा पद मिला। हालांकि कयास कुछ और भी लगाए जा रहे थे, पर उन कयासों को तमाम कयासों को दरकिनार करते हुए यहाँ पर उनको कैबिनेट मंत्रालय दिया गया है और वो भूमिहार ब्राह्मण है। और, और साथ ही साथ उनको दो महत्वपूर्ण विभाग दिए गए हैं, वो है नगर विकास, क्योंकि नगर विकास में सचिव रह चुके हैं, गहन अनुभव है। इसके साथ ही साथ उनको ऊर्जा विभाग भी दिया गया है जो कि बहुत महत्वपूर्ण विभाग है। अगर ऊर्जा ही शक्ति का स्रोत है और ऊर्जा को विभाग को अगर वो बेहतर तरीके से चलाएंगे तो निश्चित उनको एक मौका दिया गया है। अगर बात करें हम योगेंद्र उपाध्याय की, बड़े नाम रहे हैं, आगरा से जीत कर आए हैं, ब्राह्मण वर्ग से आते हैं, उनको मौका दिया गया है। आशीष पटेल जो कि अपना दल एस की जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है अनुप्रिया पटेल, उनके पति है, उनको भी एक मंत्रालय जगह दी गई है, उनको मंत्री बनाया गया है और पिछड़ा वर्ग से आते हैं। संजय निषाद जो कि अपना दल जो, जो निषाद पार्टी के उनकी सहयोगी दल है रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के, उनको भी अपने वादे के अनुरूप उनको भी मंत्री पद दिया गया है, वो निषाद जाति से आते हैं। इसके अलावा जो राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार है, अगर बात करें तो नितिन अग्रवाल वो भी वैश्य वर्ग से आते हैं, कपिल देव अग्रवाल वो भी वैश्य वर्ग से आते हैं, रविंद्र जायसवाल वो भी वैश्य वर्ग से आते हैं। और सबसे बड़ी बात है संदीप सिंह जो कि प्रदेश सरकार में सबसे युवा चेहरे के रूप में शामिल हुए हैं, स्वतंत्र प्रभार के मंत्री उनको बनाया गया है और पिछड़ा वर्ग से आते हैं, जो कि राजवीर सिंह जो कि कल्याण सिंह के पुत्र हैं और जो संदीप सिंह है वो राजवीर सिंह के पुत्र यानी कल्याण सिंह के पोते हैं, उनको एक गहन जिम्मेदारी देते हुए, एक युवा चेहरे को जिम्मेदारी देते हुए उनको पिछड़ा वर्ग से राज्य मंत्री बनाया गया है। तो वहीं गुलाब देवी को दोबारा मौका दिया गया है और उनको दलित जाति से एक प्रकार से स्वतंत्र प्रभार दिया गया है। तो यहाँ पर गिरीश चंद्र यादव अगर बात करें पिछड़ा वर्ग से, धर्मवीर प्रजापति पिछड़ा वर्ग से है, असीम अरुण दलित जाति से है और जेपीएस राठौर जो कि राजपूत है, इनको भी मौका दिया गया है। दयाशंकर सिंह की बात करें, दयाशंकर सिंह बड़े नाम है जो पिछली सरकार में महिला विकास और बाल पुष्टाहार राज्य मंत्री रही हैं, स्वाति सिंह के पति रहे हैं और उनको एक अहम जिम्मेदारी देते हैं। हालांकि उनका पहले माना जाता था कि सरोजिनी नगर से चुनाव लड़ने के बाद में उनको बलिया चुनाव लड़ा है, बलिया सदर से चुनाव लड़े थे, वहां से जीत कर आए हैं और जात राजपूत बिरादरी से आते हैं और उनको स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री बनाया गया है। तो वही नरेंद्र कश्यप जो कि पश्चिम क्षेत्र से आए हैं, उनको ओबीसी वर्ग से आते हैं, उनको भी स्वतंत्र प्रभार दिया गया। दिनेश प्रताप सिंह जो कि एमएलसी रहे, उनको भी राजपूत वर्ग से आते हैं, उनको प्रभार दिया गया है। और अरुण कुमार सक्सेना जो कि सिद्धार्थनाथ सिंह पिछली सरकार में कायस्थ कायस्थ के रूप में वहां पर जुड़े हुए थे और कायस्थ वर्ग का प्रतिनिधित्व कर रहे थे, उनको अगर हटाया है तो कहीं ना कहीं अरुण कुमार सक्सेना उनको भी मौका दिया गया है। और अगर हम बात करें ब्राह्मण वर्ग की बात करें तो दयाशंकर मिश्र दयालु जो कि स्वतंत्र प्रभार उनको भी मौका दिया गया है। तो कुल मिला के अगर हम मौके की बात करें तो यहाँ पर मौका बहुत ही सोच समझकर, मंत्रालय बड़े सोच समझकर दिए गए, क्योंकि आने वाला समय जो है उत्तर प्रदेश सरकार के लिए चुनौती वाला है।
चुनौती कैसे? चुनौती इसलिए जरूरी है क्योंकि आपने जो समीकरण बैठाए हैं उन समीकरण के हिसाब से आपको लोगों से काम कराना है। काम इसलिए जरूरी है क्योंकि 2024 का चुनाव है, 2024 के चुनाव को देखते हुए आपकी रूपरेखा बहुत अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि 2024 का चुनाव आपके लिए चुनौती है। क्योंकि अगर पिछले कार्यकाल की बात करें तो पिछले कार्यकाल का अधिकांश समय कोरोना महामारी के कारण चला गया, कई बड़ी योजनाएं थी पूरी नहीं हो पाई, तभी सरकार ने बेहतर प्रयास किए। पर चूंकि कोरोना महामारी के करते कुछ ना कुछ नुकसान तो हुआ है, चाहे आर्थिक मोर्चे पर हो या अन्य मोर्चों पर हो, तो कुछ ना कुछ हालांकि कमी पूर्ति करने का प्रयास किया गया है। पर अब शुरुआत हुई है, अब शुरुआत इसलिए महत्वपूर्ण मानी जा रही है क्योंकि दो साल का कार्यकाल आपको फिलहाल अभी चुनौती के रूप में देखना है कि 2024 का चुनाव है और 2024 के चुनाव को अगर आपने दो साल के कार्यकाल को बेहतर आयाम के रूप में प्रस्तुत कर दिया तो निश्चित रूप से इसका लाभ आपको 2024 के चुनाव में मिलेगा। पिछली बार उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश से आपको अच्छी खासी संख्या में सीटें मिली थी, तो आपकी सबसे विशेष रणनीति यही होनी चाहिए कि आगामी दो साल आपको ऐसे काम करना है कि पब्लिक के सामने, जनता के सामने एक बेहतर आयाम प्रस्तुत हो सके, एक बेहतर काम प्रस्तुत हो सके, एक बेहतर क्रियान्वयन प्रस्तुत हो सके, और आपको हर उस काम की समीक्षा करनी है। और इस बार विभाग भी बड़े सोच समझ के दिए गए हैं, क्योंकि कुछ लोगों को आपने दोबारा वही विभाग दिए हैं, उनकी समीक्षा अच्छी आई थी और निश्चित रूप से जो भी विभाग हुआ दिए गए हैं उस पर गहन मंथन हुआ है। कुछ बड़े बड़े नाम काट भी दिए गए हैं, कुछ हार भी गए हैं तब भी नाम काटे हैं, और कुछ का समीकरण ऐसा रहा है, कुछ की समीक्षा ऐसी रही है जिससे निश्चित रूप से संगठन और मुख्यमंत्री शायद खुश नहीं थे, इसलिए उनको अपने मंत्रालय में जगह नहीं दी गई है। जीत के भी है तो भी। पर यहाँ पर सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि अगर आप 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए क्या रूपरेखा आप रचेंगे, क्योंकि जाति समीकरण तो आपने सेट कर लिया और निश्चित रूप से जो जाति समीकरण वो इसी पर आधारित है कि आपने ये बात स्पष्ट कर दी है कि अगर समाज के जनता ने हमको जनादेश दिया है तो उस जनादेश का पूरा सम्मान देंगे और समाज के प्रत्येक वर्ग को प्रतिनिधित्व देंगे, वो आपने दिया, यानी तैयारी तो आपने बेहतर कर दी है। पर अब चुनौती आपके 2024 के लिए इसलिए है क्योंकि अब आपको इन चेहरों से काम कराना है और एक बेहतर प्रस्तुतिकरण करना है कि हमने बेहतर काम दिया है। और जिसकी शुरुआत भी हुई थी जब कैबिनेट की पहली बैठक हुई और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि जो हमारी निःशुल्क खाद्यान्न योजना है उसको हम तीन महीने बढ़ा रहे हैं, यानी जून 2022 तक उसको बढ़ा दिया गया। और अब खाद्यान्न योजना उसी दिन जब केंद्रीय मंत्रिमंडल में कैबिनेट बैठक होती है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी बड़ा ऐलान करते हैं, वो कहते हैं प्रधानमंत्री मुफ्त राशन योजना उसको भी हम बढ़ा रहे हैं, उसको सितंबर 2022 तक कर दिया है। यह कहना है समाज का कोई भी तबका भूखा ना सोए, सबको दिक्कत ना हो। कोरोना महामारी के हिसाब से तमाम जरूरतें पर परेशानी रही हैं और अंदेशा ही माना जा रहा हो सकता है कि चौथी लहर भी आए। हालांकि अंदेशा है, कोई तथ्य नहीं है, अन्य देशों में फैल भी रहा है, पर अभी भारत की स्थिति क्या होती है तो फिलहाल भविष्य में वक्त बताएगा। पर एक बात स्पष्ट है कि अब बीजेपी की जो भी थिंक टैंक है, जो भी रणनीति है, वो 2024 को लेकर होगी और साथ ही साथ जनता का जनादेश का सम्मान भी करना है, क्योंकि इस बार स्थिति बड़ी दूसरी रहेगी। इस बार जो उत्तर प्रदेश विधानसभा का जनादेश आया है 2022 के चुनाव का, बड़ा दिलचस्प है, क्योंकि बीजेपी को अगर स्पष्ट बहुमत दिया है, हालाँकि पिछली बार इनकी 325 सीटें आई थी गठबंधन के साथ में, इस बार दो सौ तिहत्तर सीटें गठबंधन के साथ आई हैं, और समाजवादी पार्टी को पिछली बार सैंतालीस सीटें मिली थी, तो इस बार समाजवादी पार्टी 111 सीटें ले आई है और गठबंधन के साथ 125 सीटों के साथ मुख्य यानी मजबूत विपक्ष के रूप में विधानसभा में विद्यमान है, विधानसभा में विद्यमान है। क्योंकि अब आप अगर जनता के हित का काम करते हो तो यहाँ पर सहयोग मिलेगा, और अगर कोई जनता विरोधी बात अगर बाई चांस होती है, अनहित की बात होती है, तो यहाँ विपक्ष भी आपको चिताने के लिए बैठा हुआ है। तो इस बार का जो विधानसभा का चुनाव आया, उसका जो जनादेश आया बड़ा दिलचस्प आया और, और दिलचस्प होगा भी, कि कार्यकाल अब दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी स्वयं पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव संभाल रहे हैं, और निश्चित रूप से विपक्ष की रणनीति ये रहेगी कि हमको सरकार को प्रत्येक उस मुद्दे पर घेरना है जिस मुद्दे पर सरकार अपने आप को कमजोर पाती है या फेल होती नजर आती है, चाहे मुद्दा बेरोजगारी का हो, चाहे मुद्दा गरीबी का हो, चाहे मुद्दा महंगाई का हो, और चाहे अन्य अध्यादेश के बाद हो। तो यहाँ पर इस बार जो चुनौती है वो मजबूत है। मजबूत इसलिए भी है कि 24 का चुनाव भी है, और मजबूत इसलिए भी है कि इस बार अन्य पार्टियां कमतर नहीं आकेंगे, क्योंकि इस बार समाजवादी पार्टी सैंतालीस सीटों के साथ नहीं आई है, इस बार समाजवादी पार्टी गठबंधन को 125 सीटें मिली हैं और मुख्य विपक्ष के रूप में मौजूद है। तो इस बार आपको मनमानी नहीं करने का मौका मिलेगा, आपको काम करने पड़ेंगे, जो आप संकल्प पत्र लेके आए हैं उसको प्रॉपर तरीके से पूरा भी करना होगा, और ये जिम्मेदारी भी है और साथ में काम भी, क्योंकि आपको एक आयाम प्रस्तुत करना है, आपको एक रिकॉर्ड प्रस्तुत करना है, आपको एक ऐसा व्यवस्था प्रस्तुत करनी है जिसको लेकर जनता ये बात समझे कि हाँ, अगर उसने आपको जनादेश दिया है तो बेहतर जनादेश दिया है, और अब इस जनादेश का सम्मान करते हुए सरकार काम कर रही है और इसका लाभ हमको मिलता रहेगा, क्योंकि जनता जनार्दन ने जो फैसला दिया है उसकी सभी कर लोगों को उसका साथ न्याय करना चाहिए, और ये सरकार की नैतिक जिम्मेदारी है, और जिम्मेदारी विपक्ष की भी है, क्योंकि सरकार की जिम्मेदारी केवल उसको काम को करने की, विपक्ष की जिम्मेदारी है अगर कोई बात जनता के हित में नहीं हो रही है या निष्पक्ष नहीं हो रही है तो उसको सरकार को चेताए और सरकार से कराए। इसलिए आवश्यक ये है कि आपको एक बात स्पष्ट करनी है कि आपने जो भी काम किया है उसकी सीधी रूपरेखा जनता तक जानी चाहिए। आपकी जो भी नीतियां हैं, हालांकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि मंत्री मंत्रालय जो भी दिए गए सब सौ सौ दिन के हिसाब से टारगेट बनाएं, योजनाओं को पालन करें, क्रियान्वयन करें और उसकी रिपोर्ट कार्ड प्रस्तुत करें। तो निश्चित रूप से इस बार नए फलसफे पे काम हो रहा है, नई योजना बनाई गई है, क्योंकि यहाँ पर चुनौती विपक्ष की भी है और यहाँ पर चुनौती 2024 की भी है, और साथ ही साथ जनता के उस जनादेश की चुनौती भी है जो उसने बड़े मन से आपको दोबारा सत्ता बैठाल कर दिया है। यानी आपने सारे मिथक को तोड़ते दोबारा मुख्यमंत्री भी बने हैं और दोबारा भारतीय जनता पार्टी की लगातार सरकार आई, जो कि आज तक सैंतीस साल के इतिहास में उत्तर प्रदेश में नहीं हुआ।
अन्य राज्यों में सरकार बदलती रहती है, पर उत्तर प्रदेश में इस बार जनता ने स्पष्ट जनादेश आपको दिया है, तो इसकी आपको इसका तवज्जो देनी पड़ेगी, इसके साथ न्याय भी करना पड़ेगा और साथ ही साथ पूरा करना पड़ेगा संकल्प पत्र भी। तो मंत्रालय से आप चाहे जाति समीकरण सेट करिए, चाहे सभी वर्गों को प्रतिनिधित्व दीजिए, चाहे सभी वर्गों का जो उनको जनादेश मिला उसका सम्मान करिए, चाहे सभी वर्गों को तवज्जो दीजिए, पर आपको करना पड़ेगा ये काम, वो भी है राजधर्म। और राजधर्म ये बोलता है कि आपको जो आपने संकल्प पत्र के साथ जनता के बीच गए हैं उस संकल्प को पूरा करना है और बेहतर काम करने हैं, बेहतर विकास करना है, चाहे वो 2024 तक हो और चाहे 2027 तक हो, क्योंकि 2024 आपके लिए चुनौती है, क्योंकि उसके पहले लगातार दो साल आपको बेहतर काम करके एक ऐसी रूपरेखा रचनी, एक ऐसा आधार बनाना है जिस पर आप लगातार काम करते 2027 तक जाएं और जनता का एक स्पष्ट संदेश है कि अगर आपने हमको जनादेश दिया था तो हमने आपके लिए बेहतर काम किया है। तो यहाँ पर जो जाति समीकरण से मंत्रालय देने से और मंत्रिपरिषद से जो जाति समीकरण एक बनाया गया है, निश्चित रूप से आने वाले भविष्य में क्या परिणाम लाएगा, कहाँ तक सरकार की योजना सफल होगी, 2024 में क्या परिणाम आएगा, फिर वक्त बताएगा। पर एक बात तो बिल्कुल साफ है कि अगर आपने समाज के प्रत्येक वर्ग को तवज्जो दी है, अगर आपने समाज के प्रत्येक वर्ग को स्थान दिया है, तो निश्चित रूप से आपका ये काम जो है ये बेहतर हो सकता रंग लाए। और अगर आप बेहतर क्रियान्वयन के साथ, बेहतर योजना के साथ और बेहतर एक नीति के साथ चलेंगे, निश्चित रूप से आगामी भविष्य में उत्तर प्रदेश को बेहतर प्रदेश बना पाएंगे। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार फिर किसी नए मुद्दे के साथ। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।